हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। Aaj Ki Iss Video Me Hum Janenge कि Branch Code Kya Hota Hai और Branch Code Kaise Pata Kare. मैं आपको इसमें दोनों चीज़ें कवर करके बताता हूं, तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले जानिए Branch Code Kya Hota Hai. देखिए, ब्रांच कोड का मतलब होता है यहाँ पे एक कोड, एक तरह का चार डिजिट या छः डिजिट का कोड होता है, जिससे आपका जो भी बैंक है वो कौन सी जगह पर स्थित है, कौन से शहर में है, उसका पता लगाया जाता है। यहाँ पे बैंक पता होना चाहिए, S B I, P N B, और लास्ट के जो चार डिजिट होते हैं वो ब्रांच कोड होते हैं। यानी पास I F S C code है, उसके लास्ट छः डिजिट आपके ब्रांच कोड होते हैं। यहाँ पे मैं आपको चेक भी करा देता हूँ एक बार। यहाँ पे आपको जाना है गूगल में या गूगल क्रोम ब्राउज़र में, आपको सर्च करना है यहाँ पे search branch by search branch code. आप इसे सर्च करिए, आपके पास वेबसाइट आएगी बैंक बाज़ार की, वरना आप बैंक बाज़ार की वेबसाइट लिखें और सर्च ब्रांच कोड लिखें, सेम टू सेम आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा। देखिए यहाँ पे मैं आपको एक बैंक सेलेक्ट करके बताता हूँ। यहाँ पे जैसे कि एक बैंक है यहाँ पे नीचे की तरफ एच डी एफ सी। यहाँ पे मैं कोई सा भी शहर ले लेता हूँ, क्योंकि हम अब बता रहे हैं बस आपको एग्जांपल के लिए। हम लेते हैं यहाँ पे दिल्ली का, क्योंकि दिल्ली में रहता हूँ मैं। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करता हूँ यहाँ पे और ब्रांच सेलेक्ट करता हूँ यहाँ पे। तो आज देखिए आ चुका है I F S C code और नीचे आ चुका है ब्रांच कोड। और ध्यान से देखिए लास्ट के छः डिजिट, I F S C code के लास्ट के छः डिजिट और ब्रांच कोड के लास्ट के छः डिजिट, टोटल छः डिजिट सेम है। तो I F S C code अगर आपको पता है किसी भी बैंक का, तो वही उसका ब्रांच कोड भी होता है। इसके अलावा ब्रांच कोड यहाँ पे आप अपने पासबुक पे भी चेक कर सकते हैं, आपके पासबुक पे भी लिखा होगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में।